अग्ले सी आदो जी चल कर आपके घर आये थे यह बात सही है सही है जी अच्छा कितनी देर तक लगभग ठहरे थे आपके कम से कम एक घंटे एक घंटे भोजन भी किया थे भोजन भी हमारे यहीं पे किया था भोजन में क्या क्या खिला आपने उनको सारे कड़ी है चावल है हां रोटी है मतलब माखी की हां तबेवाली रोटी हमारे अच्छा तो उन्होंने बहुत ही स्वादिष्ट बुला है वह जनको हमारह बच्चे से खाई ज़न आप अच्छुब देखने को मिलता है सर कोई नियादा है हमारे यहाँ नियादा है कोई भेडभाव मानते हैं पाने वने कोई ने पीता पाने वाने को छे अगले से यादो जी आये थे आपके हां हाँ हाँ जी आये क्या कुछ बनाके खिलाया आपने उनको कड़ी चाहल भरता चैटनी वी बनाई ती अच्य रोटी अगयां की उन्हें खाया है आप नहीं बनाया बहुत जाता है किसे आप लोग मैनेज कर पाते हैं तो तो सब्सक्राइब करके मतलब कहते हैं और क्या है किसे और मजदूरी ना करें तो फिर ब्हूंके रहें जागा जमीन कुछ है नही प्रदेश के च्छतापूर जिली के राजनगर विधान सभा में मौजूद हैं दोस्तों कि दिनों लोग का महापर्व चल रा मद्द प्रदेश नी की मद्द प्रदेश बिदान सबाद चुनाओ 2023 की तस्वीरे दिखाने के लिए आज हम राजनगर विदान सबा के एक शिगरो नामक गाहों में मौजूद हैं दोस्तों जैसा कि बताते चले कि मद्द प्रदेश की अगर बात करें तो मद्द प्रदेश में दलित आदिवासी बस्तियों की भरमार होती है ज्यादा तर पाठ राजनगर विदान सबा के अंतर गताने वाला शिगरो नामक गाहों है और जिस आधिवासी के घर अधिलेश यादो जी ने भोजन चीए था और यहां पर विश्तराम किया था उनका नाम है इंद्रपाल आधिवासी तो आज हम इंद्रपाल आधिवासी के घर पर और है आगे चलते हैं आप लोगों को दिखाते हैं कि दरसले इंद्रपाल आधिवासी का घर है कैसा जहां पर ओन एंद्रपाल जी ने फिर क्या सांतोना दी अपनी तरफ से उन्होंने और इनके हाल महौल जाने तो हाल महौल जानने के बाद जैसे कि इनकी जो इस्थिती है इनकी जो परिस्थिती है वो तो उन्होंने देखा ही होगा तो देखने के बाद उनको क्या लगा और क्या कुछ कहा इन से आईए आप इ इतनी देर तक लगबग ठहरे थे आपके कम से कम एक घंटे एक घंटे भोजन भी किया थे भोजन भी हमारे यहीं पर किया था अच्छा चलिए हम अच्छा बादचीत करते हैं भोजन में क्या-क्या खिला है आपने उनको कड़ी है चावल है रोटी है मतलब मकाई की तबे वा आप मिलने के बाद कुछ संतो ने आपके सबी लोग है जो मतलब के आनाम करके सबीष लोग मतलब समवत सही श्लामार से से चलें और आपना है गवे उननों को मतलब अगर हमारे सरकार आएगी तों उनको मतलब को सहायता भी करेंगे और जो कुछ बहुत-बहुत से बारे में मतलब जो बताया हम जानकारी नहीं है तोड़ा अच्छा आपको आपको अगले से आदो जी से मिलकर कैसा लगा बहुत अच्छा जी साब इतना अच्छा कि हम कभी सोची नहीं सकती ती कि इतना बड दोस्तों यहें गरीबों की आवाज आप देख पा रहे हैं कि अधिवासी के घर हम इस वक्त मावजूद है जहां पर उत्तर प्रदेश के समाजवादी पालिटी के राष्टी अध्यच अगलेस यादो जी आये थे और यहीं पर रुके थे तो यह इंद्रपाल आदिवासी पर तो आज तक कोई बड़ा नेता आया ही नहीं हाँ सब्सक्राइब हम लोगों तो अब क्या देखने को तक नहीं नेता लोग मिलते हैं चुआ चुआ चुट तो देखने की तो बात क्या है अच्छा ऐसा मानते हैं लेकिन एक लिए से यादो जी के अंदर ये सब कुछ द सब्सक्राइब और भी पूरेना मानते हैं नहीं कभी जो हमारे मतलब आथे भारू है tara हमारों बढ़ी उन जुड़े वर से उन पुप है मों आज धाल है aç तो आध तक है जो हमारे यहां आए तो सबी हमारे मा वहन मतलब बेहन डेका है जो मा का यहां पैरश हुआ हैं बजर्ग लोगों का और है जो हर किसी वही crois cet यहां बहुत आज मतलब है जो उनके मतलब जैसे है और तो आज बोनको मतलब है भग्वान ने मतलब जो मौका दिया है तो आज भूख खड़े होगा विधान सबागे लिए तो पहले से भी लड़कियों का करने मंतरान हम लोग देते हैं तो वह आते हैं बबलु भाईया वड कि अलग अलग पाइटी के बड़े बड़े दिग्गर नेता इसी तरह दली तादिवासों को एक घर जाते हैं और वहां पर फोटो कीच कर सोशल मीडिया पर वाइरल करते कि आज हमने दली तादिवासी के घर भोजन किया भोजन खाया लेकिन अगर ध्यान से तस्वीरे अधर वादोजी चलका रहे थे तो उस परिवारते हम मिला रहे हैं कि क्या कुछ ऐसा था या फिर सही सही उन्होंने बोजन किया है सही बहुत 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 हमने हाथ से परोसा है खाना लोगों को अच्छा कुछ उम्मीदें हैं आपको उनसे बहुत उम्मीदें हम तो प्रघ्र में बहुत हमारे गाम लोग रहे हैं तो इंद्रिप्स एब्रतों जी अभी तक वर्तमान सरकार जो मतप्रदेश में हैं मामा तो क्या-क्या सुबिदहायां आप जो अंभी तक मिल रही हैं या फिर क्या नहीं मिल रही है सो अभी को इस रही है जो मतलब नos necessary गभड़न करने जाते हैं तो मतलब तैसील से बनवाना पढ़ता है तो चार बार भजबशेयर 구la उधार अब कर दो हजार रोपे थे दो हजार रोपे भी लग जाते हैं और आगा तो आगा नहीं पहले हैं अब पैसे घब नहीं मिलता है अब नहीं मिलता है पिल्कुल भी नहीं पता जी थे तो मतलब जब तक साथ में जुड़े रहे तो मिलता था अबितक नहीं बना है कम से कम तेड़ साल हो गया हमको मतलब अपनी परिवाराडी अलग करवाएं तो जो हमारा मतलब BPL कार्ड नहीं बना तो कैसे खर्चा वगरे कैसे चलता हो कैसे आप सब्सक्राइब जागा जमीन कुछ है नहीं कुछ नहीं है और जब अखिलेज यह पर आय थे तो उन्होंने कुछ आज्वासन दिया सांतोन दी की सरकार अमारी बने गिया हमारा विदहाय है जीते हैं तो मतलब बोर रहते हैं आप लोगों के सभी की मतलब घर वाने हैं अब योजना चलाएंगे अच्छा और क्या कहना चाहेंगे दर्शकों को जो आपको देख रहे हैं एतने बड़े नेता आपके दरवाजी पर आए थे यहां पर उन भोजन किया क्या कुछ कहेंगे आप लिए दर्शकों को यहीं बोला चाहते हैं कि जो लोग हमारा वीडियो देख रहे हो तो ज्यादा तरकिया प्लिस भाईया का सपूर करें और चुआ चुआ चुट जेसे और मला उन्होंने जो चुआ चुट है जो हमारे यहां नहीं माना है खाना का करके गए तो हम तो समाजवादी पार्टी घराष्टी अध्यक्या और सब्सक्राइब हो सबस्क्राइब घथा आपने पहली बार नजबीग देखा-पहली नाम सुनते अब आप देख लिया तो आप बहुत अच्छा था हैं दोस्तो कभी इन नवसे टटोल कर देखिए आपको प्यार ही प्यार मिलेगा यह है इनकी धर्म पतनी है यह उनसे भी रूबरू करवाते हैं क्या कुछ उन्होंने खाने में बनाया था जिसको अखिले से यादव जी ने बड़ी प्रेम और बड़ी चाओ के साथ खाया था और खाने कबाद उन कड़ी चांवल तक्र चटनी भी बनाई थी रोटी फ़ेगंक की उन्हेंनों खाया है आप नहीं में बनाया हां जी ओर भी हमारे सात में पैसे भी दे गए ती हम की हम दर्दी यह एक प्रकार से समझें इसको है यह कहा जा सकता है कि खुस होकर उन्हों आपके द्वारा बनाए गए खाने पर खुस होकर उन्होंने इनाम के तर पर आपको दिया तो आपको कैसा लगा जब कोई एक इतना बड़ा नेता जो कोई एक राजी का मुखमंत्री हुआ करता था आपके दहलीज पर आया और भोजन किया और साथ में आपकी तारी भीकी नहीं हमने तो सोचाई कोई हमाय तरवाजे आएगा है आमतरप लोग षूआ-चूट मानते हैं यह न रीजम को बिलूगे आप मैं लिए रहा है कान यह प्या करे दो कि लिए जागा जमीन अगर बात करें रहे हैं कोछब Нबं ऍुद्य बता ये कि और कुछ उमीद आपको क्या लगता है कि कैसी कैसी सुम्हाइं है आपको मिलनी चाहिए अपर सर हम तो ही सोचते है हमारे मतलब है जो जमीन नहीं है तो हमको जमीन मिले और क्या नाम करके पानी की सुब्दा हो तासे हम किसानी कर सके बच्चों का सही से मतलब है जो अपने पालन पोस्टर कर सके ता और थोड़ी बच्चों को सिक्षा भी मिले तब हम घर पे रहेंगे तब ही तो बच्चे हमारे सिक्षा पाएंगे बिल्कुल बिल्कुल सरकाम जाएंगे तो कौन यहां के लिए थोड़ी छोड़ेंगे किसके भरोस तो कुणा खोदना रोज पानी पी जैसे जिन्दगी जी रहा है और एक दिन बाढ़ जाए तो भूख तो बस जीत गया तो फिर वस क्या है वो फिर आपने कुर्सी टूर पा है गरीब तो जहीं के तई है चलिए ठीक है तो एक बार कैमरामेंट से तोड़ा से तश्वीरे दिखा दें यह हैं इंदृपाला दिवासी जी का घर और इसी घर पर जो है अखिले से आदो जी आये थ सब खड़े थे तो आप कहां से हाथ दिखा रहे थे अखिले से आदो जी आपको कहां से हाथ दे रहे थे तो दोस्तों यह हैं इंदृपाल आदिवासी जी तो आप देख पार हैं इनका यह घर आधा धूरा गिरा और कुछ बना हुआ खपरायल मकान है और आज भी मद्ध प्रदेश में दली तादिवासियों की जहां पर बात आती है तो आज भी उसी दसा में हैं जिस दसा में यह आसिलग भग सववर्च पूर्वती उसी तरह अपना जीवन यापन यह लोग तमाम जिन्दगी की जद्दो जहद में भीता रहे हैं लेकिन इनको नया आयाम नया सब रास्ता देने वाला कोई नहीं है अश्यादो जी आये आप लोगों को दिखाते हैं अंदर भी जए अख्ले सादोजी गये ते वह जगा दिखाते हैं कहां तक आये थे यह आप देख पा रहे हैं यह इनका घर खपरायल है और किस तरह से लोग जीवन आपन होते हैं कैस अब हैब को कि वरतमान सरकार को भी मिल रही हमारे टीन मैने की हो गई लड़काई डिलिवरी के पैसे अभी तक नहीं डरे है अभी तक नहीं डरे हैं रोज का खाना हम ने ऑनाता है बोल रहा है तें कि डाल दी है ढ đầu दिये हम और दोस्तों बताती चले कि मदप्रदेश 36 गड़ जितने भी पाठा छेतर हैं पहाडी छेतर हैं आज भी दली तादिवासियों की जो हालत है वो वस से बत्तर है यह तस्बीरे हम आपको मदप्रदेश के अतरपुर जीले के अंतरगत आने वाले राजनगर विदान सभा के ए परिवार इनके यह तूटे फूटे मकान वह भी खपरायल कच्चे और यह था इंदरपाल आदिवासी जी का पूरा परिवार यह चोटे चोटे बच्चे हैं यह तस्बीर आप देख पाएंगे एक बार कैमरामेंस से कहें को घुमा के पूरे परिशेतर का नजारा थोड़ कर दी हैं और मदप्रदेश में ज्यादा तर दली तादिवासियों की बोट पर कब्जा जमाने के लिए सब लोगों ने अपने अपने लुभाव ने सासान और अस्वासंदे ने सुरू कर दिये तो दोस्तों आज की तस्बीर हम आपको मदप्रदेश के छतर पूर जिले के अंतरगत राजनगर विजान सभा से सिग्रो नामक गाउं से दिखा रहे थे तो खबर कैसी लेगी कमेंट करके जरूर बताएं मिलते हैं अगली खबर में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन